हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हम jpg file को png file में किस प्रकार से चेंज कर सकते हैं, यानी कि अपने फ़ोटो का background कैसे change करें। तो चलिए दोस्तों, लोड फोटो को ओपन किया, मैंने एक इमोजी को ओपन किया। अब मैं इसका background change करता हूँ। अब मैं इसका background change करता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो मैंने इस इमोजी का background यानी कि जो वाइट background था उसे मैंने गायब कर दिया है। अब मैं इसे पीएनजी में सेव कर देता हूँ। तो दोस्तों ये करते कैसे हैं, चलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें। तो दोस्तों अपने फ़ोटो का background किस प्रकार से change करें और अपनी jpg file को कैसे पीएनजी में कन्वर्ट करें, आज मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम एक ऐप का यूज करते हैं जो jpg file से png file को कन्वर्ट करती है। उसके लिए हम प्ले स्टोर को ओपन करेंगे और प्ले स्टोर को ओपन किया और प्ले स्टोर में डालेंगे background eraser, ओके करेंगे और यहाँ से इसे इंस्टॉल कर लेंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो मेरे मोबाइल के अंदर ये ओपन आ रहा है क्योंकि मैंने इसे पहले से ही इंस्टॉल किया हुआ है। तो इसे मैं अब ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप लोड ए फोटो पे जाओगे, यहाँ से इसे लोड करेंगे और मैं जैसे कि एक किसी पिक को मैं ऐड कर लेता हूँ, स्टाइलिश टेक्स्ट को मैंने ऐड किया। सबसे पहले आप देखेंगे कि हम अपने फ़ोटो को साइज को छोटा या बड़ा या फिर कट करना है तो यहाँ से इसे सेट कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, और इसे डन कर देंगे। इसके बाद आप देख सकते हैं कि हम jpg file को png file में किस प्रकार से कन्वर्ट करें। तो दोस्तों जैसे कि आप इसका background जो ब्लू background है, इस background को हम हटाना चाहते हैं, ओनली स्टाइलिश टेक्स्ट को png file में सेव करना चाहते हैं। उसके लिए हम सबसे पहले ऑटो पर जाएंगे और ब्लू background पर ओके करेंगे और इस कर्सर को यानी कि इस रेड वाले कर्सर को ब्लू पे लाकर छोड़ देंगे। जैसे ही हम ब्लू पर इसको लाके छोड़ते हैं तो आप देख सकते हैं ब्लू background इसमें यानी कि jpg file में से डिलीट हो चुका है। उसके बाद जैसे कि यहाँ पे भी ब्लू है, इसके छोटे वाले यानी कि पॉइंट को लेके जाएंगे और ब्लू पे छोड़ देंगे तो इसका background भी गायब हो जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार हम किसी भी फ़ोटो या jpg file का background को डिलीट यानी गायब कर सकते हैं और इसे png file में सेव कर सकते हैं। अब हम इसको सेव करते हैं, डन जाएंगे और इसे सेव करेंगे और फिनिश कर देंगे। इसके बाद हम दोबारा इस फाइल को ओपन करते हैं, लोड फोटो पर जाएंगे और स्टाइलिश टेक्स्ट को ओके करेंगे और डन करेंगे। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हो इसमें दो फॉन्ट है, एक टेक्स्ट और स्टाइलिश। अब इसका background को हटाने के बाद इस टेक्स्ट को भी हटाना चाहते हैं, उसके लिए हम मैजिक का यूज करेंगे। तो सबसे पहले ऑटो पे गए, ऑटो पर जाने के बाद इसका background डिलीट किया। इसके बाद मैजिक पे गए। मैजिक पे जाने के बाद जिस प्रकार से आप टेक्स्ट के ऊपर इस राउंड को लेके जाओगे तो ऑटोमेटिकली टेक्स्ट डिलीट हो जाएगा। इस प्रकार दोस्तों हम इसकी मदद से किसी एक पॉइंट को भी डिलीट करके पीएनजी फाइल में सेव कर सकते हैं। मैनुअल, मैनुअल किसी चीज़ को डिलीट करना चाहते हो तो यहाँ से इसको मैनुअल डिलीट कर सकते हैं। इस प्रकार से मैनुअल डिलीट कर सकते हैं। अब दोस्तों जैसे कि हमने कोई चीज़ को गलत या मिस डिलीट कर दिया है, उसको वापस लाने के लिए हम इस एरो यानी उंडू का यूज करेंगे। उंडू किया और आप देख सकते हो स्टाइलिश वापस आ चुका है। फिर दोबारा उंडू करेंगे तो आप देख सकते हो टेक्स्ट भी मेरा रिटर्न आ चुका है। तो इस प्रकार दोस्तों हम अपने jpg file को png file में कन्वर्ट कर सकते हैं और अपनी फोटो या किसी भी फाइल का background चेंज कर सकते हैं। अब मैं आपको background चेंज करके दिखाऊंगा। जैसे कि मैंने दो फाइल को पीएनजी में सेव किया, इसको मैं बैक करता हूं और इंशॉट को ओपन कर लेता हूं। इंशॉट को ओपन किया और फोटो में जाऊंगा और किसी एक background को सिलेक्ट कर लेता हूं। फोटो में आया और मैंने एक background को सेलेक्ट किया और यहाँ से जो मैंने पीएनजी फाइल बनाई उनको इंपोर्ट करूँगा, जैसे स्टाइलिश टेक्स्ट और तो दोस्तों आप देख सकते हो मैंने बड़ी आसानी तरीके से स्टाइलिश टेक्स्ट और एक सिंबल का background चेंज करके अपने हिसाब से इसको सेट कर सकते हैं। तो इस प्रकार आप दोस्तों अच्छी से अच्छी फ़ोटो बना सकते हैं और अपने फ़ोटो का भी background चेंज कर सकते हैं।